दोस्तों, पर्यावरण का अर्थ संपूर्ण प्राकृतिक परिवेश से है जिसमें हम रहते हैं। इसमें हमारे चारों ओर के सभी जीवित और निर्जीव तत्व भी शामिल होते हैं, जैसे कि हवा, पानी, मिट्टी, पेड़ पौधे, जानवर और अन्य जीव जंतु। पर्यावरण के घटक परस्पर एक दूसरे के साथ जुड़कर एक समग्र पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं। हालांकि प्राकृतिक संसाधनों के दोहन और मानव जीवन शैली के लिए इनके गलत उपयोग से पर्यावरण लगातार प्रदूषित हो रहा है। दूषित पर्यावरण उन घटकों को भी प्रभावित करता है जो जीवन जीने के लिए आवश्यक होते हैं। ऐसे में पर्यावरण के प्रति लोगों को जागरूक करने, प्रकृति और पर्यावरण का महत्व समझाने के उद्देश्य से हर साल विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व पर्यावरण दिवस जून माह में मनाया जाता है और इस खास दिवस को एक निश्चित तारीख को मनाया जाता है। भारत समेत दुनिया भर में 5 जून को पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस मौके पर विभिन्न देश अलग-अलग तरीके से पर्यावरण को लेकर अपने नागरिकों को जागरूक करने के लिए अलग-अलग कार्यक्रमों का आयोजन भी करते हैं। पर्यावरण दिवस मनाने की नींव 1972, 1972 में पड़ी, जब संयुक्त राष्ट्र संघ ने पहला पर्यावरण दिवस मनाया था और हर साल इस दिन को मनाने का ऐलान भी किया था। दरअसल दोस्तों, पहला पर्यावरण सम्मेलन 5 जून 1972 को मनाया गया था, जिसमें 119 देशों ने हिस्सा लिया था। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में यह सम्मेलन आयोजित किया गया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मानव पर्यावरण पर स्टॉकहोम सम्मेलन के पहले दिन को चिन्हित करते हुए 5 जून को पर्यावरण दिवस के तौर पर नामित कर लिया। भारत समेत पूरे विश्व में प्रदूषण तेजी से फैल रहा है। बढ़ते प्रदूषण के कारण प्रकृति खतरे में है। प्रकृति जीवन जीने के लिए किसी भी जीव को हर जरूरी चीज़ उपलब्ध कराती है। ऐसे में अगर प्रकृति प्रभावित होगी तो जीवन प्रभावित होगा ही। प्रकृति को प्रदूषण से बचाने के उद्देश्य से पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इस दिन लोगों को पर्यावरण के प्रति जागरूक किया जाता है और प्रकृति को प्रदूषित होने से बचाने के लिए प्रेरित भी किया जाता है। देखो फ्रेंड्स, प्रतिवर्ष विश्व पर्यावरण दिवस की एक खास थीम भी होती है। पिछले साल यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस 2023 की थीम थी सॉल्यूशंस टू प्लास्टिक पॉल्यूशन। यह थीम प्लास्टिक प्रदूषण के समाधान पर आधारित थी और इस साल यानी कि 2024 में थीम है Land Restoration, Desertification And Drought Resilience. इस थीम का फोकस हमारी भूमि नारे के तहत भूमि बहाली, मरुस्थलीकरण और सूखे पर केंद्रित है।